माना शौक बड़ी चीज होती है, लेकिन दाढ़ी का शौक उससे भी बड़ी चीज होती है भाई। और शायद इसलिए आज हम Beardo जैसे ब्रांड्स को जानते हैं। लेकिन मजे की बात पता है क्या है, आशुतोष और प्रियांक की एक गलती की वजह से ये ब्रांड खड़ा हो गया था। और जिस समय ये ब्रांड लॉन्च हुआ था ना, सबसे बड़ा सवाल ही यही था कि इसे खरीदेगा कौन, क्योंकि उस वक्त सबसे न्यू टॉपिक था ये, और ये उसको और कॉम्प्लिकेट बना चुके थे। डिजिटल फर्स्ट ब्रांड था ये, जो बियर्ड प्रोडक्ट्स बेचता था मिलेनियल्स के लिए। ये केस स्टडी हमें बहुत कुछ सिखा के जाएगी कि क्या रिस्क था इसके ऊपर, कैसे चैलेंजेस आए इसके ऊपर, कैसे चैलेंजेस को फेस किया, मार्केटिंग कैसे करी और कैसे एक स्टार्टअप को ब्रांड बनाया जा सकता है। ये पूरा वीडियो आज उसी के बारे में होगा। वैसे आपको पता है सत्तर प्रतिशत Beardo की वेबसाइट पे जो सेल होती है, रेवेन्यू आता है, वो नॉन बियर्ड प्रोडक्ट से आता है। है ना मजे की बात? ऐसा इम्पैक्ट डाला इस ब्रांड ने। 2015 में जब आशुतोष वेलानी और प्रियांक शाह ने जब इसे डी टू सी ब्रांड के तौर पे लॉन्च किया तो वो सिर्फ दो ही प्रोडक्ट बेचते थे, एक beard oil और बियर्ड वॉश। और इन दो प्रोडक्ट्स ने 350 करोड़ का ब्रांड खड़ा कर दिया। लेकिन कैसे? ये कहानी बड़ी रोलर कोस्टर वाली राइड जैसी है। आइए शुरू करते हैं। ये अहमदाबाद का स्टार्टअप जो है, जब कह रहा था once you start never look back, तब उसको ये नहीं पता था कि इसमें क्या क्या रिस्क हो। उन्होंने सोचा अपने प्रोडक्ट को लिस्ट कर देते हैं अमेज़न और फ्लिपकार्ट के ऊपर, क्योंकि भैया बियर्ड की लोग बात करे जा रहे हैं, विराट कोहली ने ट्रेंड बनाई दिया
है ना?
इसको देखो, उसको देखो, इनको देखो।
अरे बाप रे, अरे मेरी वाली बियर्ड।
है, तो क्यों ना इसका फायदा उठाया जाए। अब यहाँ पर इन्होंने एक स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल किया, वो था नीश मार्केटिंग। इन्होंने एक नीश को पकड़ा, और अगर आप हमारे चैनल को फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा कि नीश बेस पर ही हम ज्यादातर टॉपिक रखते हैं। यूँ तो आप पूरा ओवरऑल कॉस्मेटिक्स का ब्रांड भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इन्होंने बियर्ड को चूज किया जो कि एक नीश है, और धीरे धीरे करके वो बियर्ड के अंदर ही अपना एक्सपेंशन करते गए। Oil, serum, hair wax, combo, soaps, ये लिस्ट खत्म ही नहीं होती यार। और खत्म नहीं होती तो ये मेंस का फेवरेट बन गया। तो यहाँ से हमारी दूसरी स्ट्रेटेजी बनती है experimenting and expansion. Time to time उस नीश के ऊपर ये करते गए। अब इनकी एक सीक्रेट स्ट्रेटेजी है जो बहुत कम लोग बताते हैं। इन्होंने 200 सैलून्स के साथ टाई अप किया था मुंबई, पुणे, सूरत, अहमदाबाद और दिल्ली के अंदर। और इसके अलावा स्नैपडील और नायका से भी इन्होंने टाई अप किया था अपने ई कॉमर्स स्टोर्स के लिए। लेकिन यहाँ से इनका रिस्क पार्ट शुरू हो गया था। रिस्क ये था कि 2015 में लोग बियर्ड बढ़ाने की सोचते थे, ना कि उसको सजाने की, क्योंकि आजकल हम देख रहे हैं ये ठीक है, ये भी बहुत बढ़िया है, माशाअल्लाह क्या बात है, लेकिन ये सब सेट है भाई, सिर्फ बढ़ाकर नहीं दे दिया आपको। तो सबसे बड़ा 2015 में चैलेंज ही यही था कि एक बियर्ड ब्रांड कोई तभी चूज करता था जब उसे दाढ़ी बढ़ानी होती थी, ना कि सजानी होती थी। तो ये सबसे बड़ा चैलेंज था उनके लिए कि आप ग्रूमिंग प्रोडक्ट बेच रहे हैं, ना कि कोई मेडिकल प्रोडक्ट। लेकिन यहाँ पर उनकी तीन चीजों ने मदद करी। पहला मार्केटिंग, प्रॉपर प्लानिंग और अपने ब्रांड के ऊपर कॉन्फिडेंस। अरे जब इन दो बंदों का ही कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो बाकी बंदों में कैसे आएगा कॉन्फिडेंस। और यहीं पर ही उन्होंने अपना जो सबसे रिस्कियर और ट्रिकी पार्ट था मार्केटिंग का, उसको अंजाम देना चालू किया। और वो सबसे मेन पार्ट है, इसको स्किप मत करना जरा भी। 2015 तक कंपटीशन आ चुका था इस नीश के अंदर, लेकिन एक जगह ऐसी थी जो इससे बिल्कुल अनछूती थी, वो था सोशल मीडिया। और यहीं पर ही वो शब्द आ जाता है जिसे हम कहते हैं बिंगो।
और यहाँ से उन्होंने अपनी टारगेट ऑडियंस को टारगेट करना शुरू किया। बाय द वे 2015 में जब हमने गूगल ट्रेंड्स खोल के देखा तो ये चार्ट पर जरा नजर डालिए, सोशल मीडिया का क्या इम्पैक्ट हो रहा है और क्या इम्पैक्ट हो सकता है अभी। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग चीज हमें नोटिस हुई 2016 में ये पीक देख रहे हैं आप, ये बियर्ड नाम का जो शब्द है 2016 में सबसे ज्यादा सर्च हो रहा था। तो इससे एक और वेरिफिकेशन मिल जाता है हमें कि उस वक्त जो इन्होंने सोशल मीडिया वाला जो स्टेप लिया था वो बिल्कुल सही था। लेकिन सिर्फ सोशल मीडिया, आहा, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। उन्होंने अपने एडवर्टीजमेंट को डुअल चैनलाइज्ड कर दिया, यानी फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब पे तो हो ही रहा था ये सब। उन्होंने अपने एजुकेशनल प्लेटफॉर्म्स बनाए। इंस्टाग्राम पे वो बियर्ड स्टाइल्स को प्रमोट करते थे कि लोगों ने क्या क्या बियर्ड स्टाइल्स बनाई है बियर्डो का इस्तेमाल करके, उसके पिक्चर्स और वीडियोस डालते थे। और उसी के साथ इन्होंने सेलिब्रिटी और इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग भी करी, विवेक ओबराय, शाहिद कपूर, bhuvan bam. और मेन यहाँ पर शाहिद कपूर का मैं नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि कबीर सिंह के बाद बियर्डो की सेल बहुत हाई गई थी। और अब की बात करें तो केजीएफ और पुष्पा की वजह से। और ये सब यहीं खत्म नहीं होता, आईपीएल की तरफ अगर हम बढ़े तो आरसीबी बियर्डो का रिश्ता इतना गहरा है कि उन्होंने कोट लिखवाया था प्लेइंग इन स्टाइल। और ये दो मार्केटिंग तो काम कर गई, लेकिन इसके साथ इन्होंने एक और गेम खेला, वो था डिस्काउंटिंग प्रोडक्ट। इन सब के बावजूद वो डिस्काउंट्स पे बेचते थे अपने सेल्स बढ़ाने के लिए। लेकिन आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि यार प्रोडक्ट तो ठीक है, आपने यूज भी कर लिया, लेकिन ये ब्रांड कैसे बन गया? कि जब भी कोई बियर्ड सेट करने या ग्रो करने की बात करता है ना, तो एक ही शब्द सबसे पहले आ जाता है, वो है बियर्डो। अब एक राज की बात बताऊं, इनके नाम में भी एक मार्केटिंग छुपी है। यहाँ पर इन्होंने यूथ फ्रेंडली नेचर का इस्तेमाल किया है। अब बियर्ड से तो समझ में आ गया दाढ़ी, लेकिन ओ का मतलब यहाँ पर वियर्ड से है, यानी यूथ से है। यानी आप इसको कह सकते हैं कि बियर्ड प्लस वियर्डो शब्द को मिला के ये एक शब्द बनता है बियर्डो, जो कि एक इनफॉर्मलनेस को दर्शाता है। ये हमारी अपनी फीलिंग है कि जिस नाम के पीछे ओ लगा होता है ना, उसको बोलने का मजा ही कुछ और होता है। अब गूगल को बोलने में कितना मजा आता है नहीं। और एक और फैक्ट तो ये है, लोग वॉवल से सिंबलाइज करते हैं नाम को, ए ई आई ओ यू. अगर ये आपके ब्रांड नेम में है तो एक हारमोनी सी बन जाती है और लोग उसे बोलते चले जाते हैं। और ऊपर से बियर्ड भी है, बियर्ड के लिए बना रहे हैं और बियर्डो ही नाम है, तो लोगों के लिए रिमेम्बर करना बड़ा आसान हो गया। चलिए हमें समझ में आ गया कि ये एक तरीका था जिससे ब्रांड बनाया जा सकता था। लेकिन दूसरा तरीका यहाँ पर इन्होंने अपनाया बड़ी मछलियों को जाल में लेकर, यानी सुनील शेट्टी और मार्सियो को। सुनील शेट्टी ब्रांड एम्बेसडर बने बियर्डो के। <laughs> और एक और फैक्ट ये मुझे निकल के आया कि उस वक्त फिर हेरा फेरी के जो मीम्स थे वो बहुत चल रहे थे, तो एक और पंप अप बूस्ट इन्हें मिल गया। कह सकते हैं इन्होंने टाइमिंग का बहुत सही इस्तेमाल किया या टाइमिंग अच्छी हो गई। लेकिन ये बाकी ब्रांड से कैसे अलग कर पाया अपने आप को? पहला यूएसपी था क्रिएटिविटी, उसके बिना तो कोई ब्रांड बन ही नहीं सकता और ग्रो भी नहीं हो सकता। बियर्डो नाम उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट था। दूसरा, इंटरनेशनल क्वालिटी अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर ये बेचते थे, क्योंकि 2015 तक लोग बियर्ड ऑयल्स को या बियर्ड सेटिंग मटेरियल्स को एज एन लग्जरी मानते थे और मिलेनियल्स के लिए ये ट्रेंड बढ़ता जा रहा था, तो उन्हें और ज्यादा इनसिक्योरिटी हो रही थी कि यार मुझे भी बढ़ानी है अब, तो उसको कम दाम में बेच के इन्होंने अपने ऑडियंस को एक्सपेंड किया। तीसरा, एक्सपेरिमेंट करना बंद ही नहीं किया, तरह तरीके की कैंपेन चलाई, एजुकेट किया लोगों को और अलग अलग प्रोडक्ट्स पे एक्सपेरिमेंट किया। लेकिन कुछ एक एक्सपेरिमेंट हमने भी किया है लेफ्ट वाली वीडियो में, जहां शून्य रुपए में कौन से बिजनेस खोल सकते हैं वो बताया है, और राइट वाली वीडियो में कैसे रिसर्च कर सकते हैं हम किसी स्टार्टअप के ऊपर वो आप जान सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।